अब ही जैसे कि मेरे दर्श्रकों को पता होगा हमारी दो साल की अनुवसरी पार्टी खतम हुई है और मैं उपर विकरान्त के पास आए हूँ बाग को उनकी कमरे तक पहुँचा के और यहां पर हमारे ओर्डियन्स को पहली बार पता चलेगा कि मैं सिमर हूँ यह राज मेरे और विकरान्त के बीच में है और विकरान्त ये बात जानते हैं कि मैं सिमर यहां पर मैं बेलकुल अलग हूँ क्योंकि कुछ कमिटमेंट हुई है हम दोनों की बीच में जैसा कि इस सीन में बहुत लियरली विकरांत ने मुझ से पूछा कि इस राज को राजी रखेगा और मैंने भी उने कहा कि जब तक आप अपने वादे पर कायम रहेंगे मैं अपना यह राज अप हम दोनों की बीच में रहेगा तो इससे यह हिंट मिलता है कि कुछ न कुछ कमिटमेंट हम दोनों की बीच में हुआ है और किसी मजबूरी से मैं यहां हूँ और नीची जबूआ के साथ सीन गया है उसमें मैं काफ़े एमोशनल हो जाती हूँ अपनी भारतवाज फैमली को याद करके तो यह बात तो तेह है कि कही ना कहीं सिमर है मेरे अंदर है जाहिर सी बात है लेकिन क्यों ऐसा हुआ यह आपकर कुछ समय में पता चले है जाहिर सी बात है तीन साल जहां बिताए है उस जगह को बहुत जादा मिस कर रही हूं और वो सिमर का घर है वो सिमर का ससुराल है तो मैं डेफिनिटली बहुत बहुत जादा मिस कर रही हूं अपने से को मैं सबसे जादा अपनी एमजे माम को मिस कर रही हूँ क्योंकि मैं उनसे बहुत जादा क्लोजों हम दोनों रूम शेयर किया करते थे तो मुझे सबसे जादा कमा उनकी महसूस हो रही है